रसोई घर के नियम जो हर महिला को जानना जरूरी है। नंबर एक, रसोई घर को हमेशा साफ सुथरा और पोछा लगाकर रखना चाहिए। नंबर दो, रसोई में चींटी, कॉकरोच, चूहे या कीड़े मकोड़े ना आए, इसका विशेष ध्यान रखना चाहिए। नंबर तीन, रसोई के बेसिन में कुल्ला या ब्रश नहीं करना चाहिए, ऐसा करने से घर की बरकत रुक जाती है। नंबर चार, जूते चप्पल पहनकर ना तो भोजन बनाना चाहिए और ना भोजन करना चाहिए। जूते चप्पल पहनकर भोजन करने से मानसिक अशांति बढ़ती है। नंबर पाँच, रसोई में नल को खुला नहीं छोड़ना चाहिए। रसोई के नल में अगर पानी टपकता रहेगा तो घर का खर्चा बढ़ता रहेगा। नंबर छः, रसोई में कूड़ा, कचरा या कबाड़ नहीं होना चाहिए। रसोई के बेसिन में जूठे बर्तन को देर तक नहीं छोड़ना चाहिए। नंबर सात, रसोई घर में कभी भी जूते चप्पल और झाड़ू को नहीं रखना चाहिए। नंबर आठ, रसोई घर की दीवार में सुंदर फल और सब्जी का चित्र बनवाना चाहिए। अन्नपूर्णा माँ का फोटो लगाने से तरक्की होती है। नंबर नौ, अगर आप रसोई में बैठकर भोजन करते हैं तो राहु ग्रह आपको पीड़ा नहीं देगा। नंबर दस, रसोई घर में सप्ताह में एक बार नमक मिले पानी से पोछा लगाना चाहिए, लेकिन ध्यान रहे गुरुवार को पोछा ना लगाएं। ऐसा करने से घर के सदस्यों में शांति बनी रहती है। नंबर ग्यारह, खाने की थाली को सम्मानपूर्वक रखना चाहिए। एक हाथ से थाली नहीं पकड़ना चाहिए। जो एक हाथ से थाली पकड़ता है उसका भोजन प्रेत को प्राप्त हो जाता है। नंबर बारह, रसोई में रात्रि के समय पानी से भरी बाल्टी रखनी चाहिए। ऐसा करने से बरकत होती है। नंबर तेरह, रसोई घर में यज्ञ करते हुए ऋषि मुनि का चित्र लगाने से रसोई घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाता है। नंबर चौदह, रसोई घर के पास शौचालय नहीं होना चाहिए। नंबर पंद्रह, रसोई में आग और पानी को एक साथ नहीं रखना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।